तो हेलो फ्रेंड तो मैंने चारजिंग आऊशी के बारे में पिछले विडियो में दिखलाया है जो 2294 A880 के बारे में मैंने आपको बताया था तो वीकी 2480 के बारे में अगर आपने वो वीडियो देखी है मेरी तो यह आप यह पार 2 देखें नहीं तो आपको कुछ समझ में नहीं आने वाला है क्योंकि मैंने उसको skip करके पार 2 बनाया है वो 20 मिनट का लगबग वीडियो है तो उसे पहले आप जरूर देखें उसके बार मेरा यह पार 2 बीकी 2480 का देखें जिससे आपको यह वीडियो समझने में आसानी होगी ठीक है तो स्टार्ट करते हैं वहाई से तो यह मेरा था चार्जिंग IC जिस पे हम यहाँ पे स्टड़ी कर रहे थे तो हमने देखा था कि जो AC होके है वो हाई और लो करणीशन में होता है हाई और लो का मतलब यह हाई होगा कब और लो कब होगा इसको हम समझेंगे इस ब्लॉक के अंदर तो इसको समझने के लिए हम यहाँ से स्टार्ट करेंगे हम यहां से start करेंगे कि इस particular IC के अंदर यह high है या low है मुझे अभी नहीं पता लेकिन जब मैं इसको solve करूँगा तो मेरे को क्या मिलता है इसी ओके तो देखो VCC का मतलब क्या है तो VCC का मतलब है आपका 19V आपको पता है 19V है VCC का मतलब जैसे DC नहीं होता है वही VCC है तो यह 19V आपका यहां से इस junction मतलब एक jointing point बनके इस तरफ और यह नीचे की तरफ चला जाता है इसके पास चिक है तो अब यह बात आता है कि आपका यह क्या चीज़ है यह क्या है तो मैंने इसके बारे में भी बता रहा है आपको particular इस चीज़ के बारे में वीडियो बना रखा है कि this is a comparator चीक है तो यह comparator है comparator का क्या use है कैसे काम करता है यह मैंने वीडियो में बता रहा है अगर आपने नहीं देखा है तो आप मेरे चैनल पे जाके comparator का full वीडियो देख सकते है तो यह comparator है comparator में क्या था comparator काम कैसे करता है कि अगर plus minus से बढ़ा होगा मतलब positive अगर negative से बढ़ा है तो जो logic है वो high रहेगा क्योंकि अगर plus ज़्यादा रहेगा तो plus जाएगा और अगर minus ज़्यादा होगा तो minus जाएगा बस यही है इसका काम तो अभी मेरा plus बढ़ा है या minus बढ़ा है तो यह आप बताओगे अगर आपने देखा है तो minus पे 19 वोल्ट है और plus पे 3.2 है तो minus बढ़ा है तो आपका क्या जाएगा minus का मतलब 0 0 वोल्ट चीक है एक मिन्ट मैं इसको साफ कर देता हूँ मतलब इसको समझ लो आप low जा रहेगा high नहीं जाएगा low logic जाएगा क्योंकि यह सब logic component होते है तो logic के हिसाब से हम solve करेंगे जैसे कि यह comparator भी logic होता है या आप जैक सकते हैं यह सिंबल यह भी एक logic है end gate का end gate with not gate end gate है यह तो logic की तरह समझते हैं कि अगर plus कम है और minus जादा है तो जो output निकलेगा वो low निकलेगा और इस point पे low हने के कारण आप इसको solve करना पड़ेगा ठीक है आप यह क्या है end gate है तो पहले end gate solve करेंगा फिर not gate तो यहाँ पे इस pin पे क्या आएगा तो आप इसके लिए है मुझे इस comparator को solve करना पड़ेगा इस comparator को अगर आप solve करोगे तो देखो AC detect पे जंग सा नीचे भी जा रहा है और यहाँ पे भी है तो AC detect पे जो voltage होता है वो आपने मैंने next वीडियो में तो यहाँ पे हाई जाएगा अब end gate एक point जो है मेरा end gate का लेगा है दूसरा जो है not gate का लेगा है ठीक है तो यह high है और फिर यह low है तो low से यह not gate है और यह high बना देगा यहाँ पे आपको पता है not gate high को low low को high कर देता है तो यह point पे तो high पहले से थाई और not gate को जैसे ही low ने पार किया वो high हो गया तो आपको यहाँ पर high मिलता है पुरा ठीक है आपको यह high मिलेगा अगर आपने मेरा logic gates का video नहीं देखा ए तो आपको पहले logic gates का video देखना पड़ेगा तब आपको यह internal logic समझ में आएगा नहीं तो मैं guarantee के साथ कहता हूँ आपको ये कुछ भी समझ में नहीं आएगा कि ये what is the comparator, what is the logic gate, what is the not gate what is the end gate, end gate का working principle क्या है अगर आपको पता है तो आप ये वीडियो समझ सकते हूँ, नहीं तो आप बिल्कुल भी नहीं समझ सकते तो मेरे चैनल पे logic gates का भी ये डाला हुआ है, तो आप मेरे चैनल को subscribe करे, and मेरे वीडियो को watch करे, जिससे आपको ये समझ में आएगा, तो जैसे ही ये high निकलता है, high इसको मिलता है, ठीक है अब इसके भी ये end gate के दो leg है, end gate के दो input होते हैं आपको पता है, end gate का ये दोनों input okay होना चाहिए, तो output पर ही okay होगा, अब ये okay है या नहीं कैसे पता चलेगा, तो आपको solve करना पड़ेगा, ये कैसे solution मिलेगा इसमें, इसको solution करने के लिए आपको, इनके दोनों input को समझना होगा, एक input ये है, दूसरा input ये है इन दोनों input को समझने के लिए आपको ये फिर दो comparator का सामना करना पड़ेगा इन दो comparator को अगर आप समझोगे तो देखो कैसे समझना है इसको ये वाला plus है, और ये minus है तो plus पे जो है, मेरा 19 volt आ रहा है, देख सकते हैं, यहां से 19 volt आ रहा है, और minus पे 26 volt आ रहा है, तो बड़ा जो है मेरा minus है, तो यहां पे low जाएगा, ठीक है, और फिर दूसरा देखो AC detect पे 2.4 से उपर है और minus पे 2.4 है, तो यहां पे high जाएगा, अब आप यहां पे 2.4 नहीं है, AC detect पे 2.4 से उपर है, मैंने, तो कम से कम 2.5 या 2.6 होगा, तो अगर 2.5 है, तो जो 2.5 है, वो plus पे जादा बड़ा हो गया, और यह minus छोटा हो गया, तो high जाएगा, तो same situation यहां पे होगई, कि जब यह उपर low था, तो यह not gate इसको high कर देगा, और यह end gate का positive था, तो high था, जिसकी वह से यहां पे high आएगा, और यह high आपके दूसरे, आपका जो high है, वो AC गुड़ पे आ जाएगा, फिर दूसरा input VCC underscore SRN है, तो VCC का मतलब है 19 V और SRN भी 19 V, minus नहीं है यह, तो एक voltage है particular, तो यहां पे भी आपका high रहेगा, तो यहां निकलेगा आपका high, ठीक है, तो output मेरे को क्या मिला, high मिले गिया, अब यही high जो है आपका सीधा यहां से, यहां जाएगा 1500 millisecond, 1.3 second का glitch होगा, रूकेगा, और यह फिर high यहां पे आने के बाद, यह क्या है मेरा, not gate है, तो यह not gate का का क्या है, तो आपको पहले not gate समझना पड़ेगा, तो आप इसको समझ पाओगे, not gate जो है, high को low में कर देगा, और जिसकी वासे यह low हो जाएगा, और low अगर हो गया, तो यह अगर P channel है, अगर P channel है, तो यह उपर चला जाएगा, और ACO के मेरा low हो जाएगा, valid condition जो BQ 24-780 के अंदर होगी, वो low की होगी, ठीक है, तो इस तरह से हमें ACO के को समझना होता है, कि ACO के high है या ACO के low है, अगर यह MOSFET N channel का होता, तो अभी यह ACO के वो high की condition में होता, तो particular BQ 24-780 में high होता, लेकिन अभी जो हमने इसको solve किया है, तो low निकला है बाहर ACO के, तो आप अगर charging ACO के देख रहे हो इसमें, तो आप ACO के पे आपका laptop चल रहा होगा, तो 0V होना चाहिए, अगर 3V होगा तो आपका laptop नहीं चलेगा तो यह था ACO के का valid condition, आपको कोई सा भी charging AC आएगा, इसी तरीके से solve करना पड़ेगा, बसरते पहले आपको यह logic gates और logic comparator के बारे में पता होना चाहिए, ठीक है, तो फिर यहाँ पे यह था, और second में आप इधर देखोगे यह क्या है, तो आप देख रहे हो AC drive और CMSRC, जो की N channel के लिए यूज़ होता है, बैटरी drive जो discharging MOSFET होता है, और battery source, जो आपका battery का sensing कह सकते हो, आप जैसे AC drive को चलाने के लिए CMSRC की help मिलती है, तो battery drive को चलाने के लिए battery source की help चाहिए, वही है, और इनको चलाता कोन है आपका battery charging pump और AC drive charge pump तो battery charge pump का नाम है battery source, और AC drive charge pump का नाम है CMSRC और ये दोनों काम करते हैं इन दो logic के उपर जो selector logic कंट्रोल करता है इन दोनों को तो IC के अंदर अगर ये missing है, तो आप समझ सकते हैं कहीं, IC का internal logic खराब हो गया है, चिक है क्योंकि internal logic आप देख सकते हैं कितना कुछ इसमें connect है ये AC drive अंदर इसको CMSRC जाएगा इस पे, AC drive पे voltage होगा, CMSRC पे plus 5.9 add होता चला जाएगा और AC drive CMSRC voltage निकलेगा फिर आपका काम होगा सेम सिच्वेशन ACN और SRN plus 200 mili volt है plus करना पड़ेगा आपको तो कहीं न कहीं आपका ACNE बड़ा होगा क्योंकि ये 19 volt होता है और SRN 12 या 13 volt होगा तो plus निकलेगा यहां से AC OK drive AC good drive क्या है तो AC good आप देख रहे हैं यहां पे है जो की high था तो high ही निकलेगा यहां से और AC OK drive क्या था यह भी आपका high था तो यहां पे high निकलेगा यहां पे यह सब क्या है आप find out करोगे तो देखो यह वाला जो है AC OK drive यहां से आया है AC good आपका यहां से निकला है इन अंडरिस्कोर learn यह कहां से निकला तो यह भी आपका इधर उधर से होगा देखोगे आप find out करोगे copy paste करोगे तो पता दिल जाएगा आपको फिर fat underscore latch off underscore enable मतलब MOSFET को latch off enable क्या चीज़ है समझना पड़ेगा आपको latch मतलब एक धरवाजे की तरह काम करता है और adapter current over current में भी इसका full form हो जाएगा तो खुल मिला के आप समझ सकते हैं कि जो AC drive है वो internal selector logic के साथ connect है वो control कर रहे है ठीक है logic को भी बहुत सारी input मिलनी जरूरी है तब जाके वो काम करेगा जो आप देख रहे है तो AC drive ऐसी तरह काम करता है फिर आप अगर नीचे चलोगे third step में तो ये क्या है मेरा जो आपका एक main MOSFET और एक supporting MOSFET होता है उनको control करने वाला PWM driver logic मतलब जो main MOSFET और supporting MOSFET है वो इतनी आसानी से control नहीं होता जितनी आसानी से हम समझते है कि gateway बोलते charging AC देगा लेकिन वो कब देगा कैसे देगा कितना देगा उसके लिए यहाँ पूरी RAM कता charging AC के अंदर है ठीक है क्योंकि ये देख सकते हैं आप ये इतनी बड़ी PWM का internal logic है अंदर और उनके साथ लगे हैं कितने सारे computer एक, दो, तीन, चार, पान, छे ठीक है देख सकते हैं आप 7, 8, 9, 10, 11 ठीक है 11 या 12 जो है सिर्फ और सिर्फ computer लगा हुआ है उसके बाद आप देख सकते हैं ये PWM एक single enable कह सकते हैं इंटर्नल के लिए PWM के लिए भी ये पूरा circuit connect है अगर इनमें से कोई circuit भी हलका सा डग मगाया तो आपका PWM का जो pin है ये डग मगा जाएगा इंटर्नली फिर ये PWM driver logic ही डग मगाने के खरण आपका main MOSFET supporting MOSFET काम ने करेगा इसलिए लोग charging IC को change करते हैं उनका काम हो जाता है क्योंकि कहीने कहीं इतने सारे चीज एक MOSFET को चलाने के लिए हैं तो कई ने कई ये खराब होने के chance बहुत जादा होते हैं और खराब भी बहुत होते हैं तो इनको समझना इतना असान नहीं है और इनको समझने की कोई जरूरत भी नहीं है ठीक है इनको समझ के आपको क्या मिलेगा इनको समझ के आपको क्या मिलेगा basically समझना है तो आपको अपना mind लगाना है थोड़ा सा कि क्या होना चाहिए क्योंकि comparator के बार में आपको पता है तो आप समझना है tj क्या मतलब क्या है और t6 पे निकलेगा क्या ठीक है न कि plus बड़ा होगा तो high निकलेगा चोटा होगा तो लो निकलेगा फिर srp माइनस srn है तो माइनस प्लस कर दो और 120 मिली वोल्ट देख लो कि 120 मिली वोल्ट बचा या उससे ज्यादा बच गया तो जो charging over current protection है वो आपका निकल आएगा उसी तरह 5 मिली वोल्ट srp srn देख लो इसमें जो बड़ा होगा तो high निकलेगा यह लो निकल जाएगा 1.25 मिली वोल्ट है अब srp माइनस srn के अंदर आपको चेक करना पड़ेगा कि कौन सा बड़ा है तो इस तरह से आप इसको समझने की कोशिस कर सकते हैं फिर pwm है तो pwm के लिए आपको यह समझना पड़ेगा अब यह रैंप क्या होता यह मुझे भी नहीं पता है ना फिर यह होता 10 यह एक तरह का current होता है इंडिपेंट और जैसे यह पीमोल लिखा हुआ है पीमोल पादनी पावर मोनिटर ओन है तो यह चोटे-चोटे जो सिंबल है यह किस चीज़ के है आई डोन नो चीक है तो बहुत सारी चीज़े होती है जो सबको पता नहीं होती है लेकिन अगर आप प्रेक्टिस करना चाहते हैं आगर आ मैंने आपको बताया इतना समझ लो बस हुआ ही काफिए फिर उसी तरह चार्जिंग आइसी में बोलता आता हूं कि एसडी एसील होता है कॉमिनिकेशन के लाइन होती है तो जो वह एसडी ए और एसील चार्जिंग आइसी में देखते हो बैटरी कनेक्टर पे देखते हो वह चार्जिंग आइसी से कनेक्ट होता है यही वाला और बैटरी कनेक्टर से और आयो के अंदर यही भी कनेक्ट होता है तो चार्जिंग आइसी से भी कॉमिनिकेट करता है चार्जिंग आइसी के अंदर पर्टिकुलर एसेम बस का एक इंटरफेस होता है मतलब एक कंट्रोलर होता है जो charger option को control में रखता है charger current को charger voltage को input current को discharge current को manufacturing ID भी जो होती है आपकी charging IC के अंदर होती है मतलब आज कल के जितनी भी charging IC आ रही है तो उसका जो manufacturing ID है कह सकते है बैटरी का या फिर board का particular charging IC के अंदर होता है जो HDACL के जरिए आपका board sense करता है कभी कभी क्या अगर आप दूसरी charging ऐसे लगाते हो तो दिक्कत करता है ID के कारण battery charge नहीं होती है या battery sense नहीं हो पाता या कई न कई छोटी charging charging से related issue आता है जो manufacturing ID में अगर कोई दिक्कत होगी या device ID में कोई दिक्कत होगी है फिर आप देख सकते हैं इनके input और output भी कितनी सारी है इसको requirement कितनी सारी है इनेबल रन चार्ज इनेवेट यो जो इनेबल रन हमने देखा था एसी ड्रैप वह यहां से निकला या फिर साहिद वहां से करेक्ट है है ना फिर यहां पे cm-pin cm-p-out यह एक सर्किट है जो की open drain pin होता है cm-out यह भी MOSFET है अंदर अगर high रहेगा तो यहां पे voltage रहेगा अगर यह low हो जाएगा तो यह पूरा 0V से connect हो जाएगा अब यह high होगा यह low होगा वह किसके उपर depend है तो आप देख सकते cm-pin के उपर depend है यह माइनस पलस अगर माइनस बड़ा हो गया तो लो निकल जाएगा लो निकलने से MOSFET हो जाएगा है ना तो आपको चेक कर लेना है कि cm क्योंकि ic के अंदर आपको नहीं पता कि इसका मतलब क्या है तो आपको ic में यह भी स्केमेटिक डाइग्राम में यह मिलेगा तो इसका क्या यूज है आप उसके particular data sheet में पता कर सकते हैं उसके साथ क्या connect है data sheet में पता कर सकते हैं जैसे अब यह आपने देखा कि cm pin और cmp out एक competitor और एक MOSFET के साथ connect है उसी तरह मैंने जैसे बोला सबसे उपर जो title में आपको दिखला था कि charging ic processor को indicate करता है monitor करता है तो आप देख सकता है यहाँ पर pin नंबर 10 से देखा है processor hot detect मतलब अगर यह 10 नंबर क्या काम करता है यह जो 10 नंबर है यह आपके CPU core ic से connect होता है CPU से नहीं connect होता है core ic के अंदर connect होता है और core ic आपके CPU से connect होता है अगर CPU गरम होगा तो core ic को पता चलेगा और core ic आपका charging ic को information भेज देगा कि CPU गरम हो रहा है आगे से सारा circuit को बंद करो जिसके कारण voltage आना बंद हो जाएगा और CPU गरम होना बंद हो जाएगा यह सब तो वो core voltage बंद होने के कारण भी हो सकता है लेकिन इस इन में से को information गलातों कि तो भी दिक्कत है है ना और इसको जो एक particular supply या फिर कह सकते है सेटिंग है battery present से connect है यहाँ पे जो PWM circuit से ही connect है मतलब PWM circuit से ही connect है जो MOSFET को control करेगी charging MOSFET को है ना तो यह छोटा सा आपका internal logic जाब यह मैंने particular part 2 के अंदर सिर्फ इसके बारे में ही बन आता तो आप थोड़े से lazy हो जाते आपको समझ में नहीं आता I hope यह जो मैंने part 2 में बताया सिर्फ इसमें आप interested होंगे और यह आपको अच्छा लगा होगा और समझ में भी आया होगा चीक है तो यह आपका क्या था ब्लोग functional block diagram और हर charging IC के अंदर functional block diagram होता है चीक है तो यह अगर आप नीचे जाएंगे तो आपको और भी कुछ informative चीज़े मिलेगी theory मिल रही है अब यहाँ पर देख सकते हैं क्या लिखा है enable and disable charging अब आपका जो charging होगा कब होगा और charging कब नहीं होगी तो इसके अंदर दिया गया है कि in charging mode following condition have valid start charge battery को charge करने के लिए जो valid condition होने या missing चला गया ठीक है तो आपकी जो battery है वो चार्ज नहीं होगी अब आप पढ़ सकते हैं आपको किस किस चीज के उपर काम करना पड़े हैं है ना देख सकते हैं बहुत सारी चीज़े हैं कम से कम 10 से 15 step है अगर उनमें से कोई गलत हो गया तो आपकी battery charge नहीं होगी तो यह बयुक्स हमें कहां पता चलता है इंटरनल चारजिंग सर्कुट में ऑर और इसके बात धिया है पं मतलब जो malt जो उसके बारे में current and power monitor high currency पी मोन के बारे में यहां लिखा हुआ है देख सकते हैं high currency power sense amplifier तो यह क्या कहा रहा है बीगी 24787 device monitor total available power from adapter battery Photogator बैटेप्टर बैट्टरी के साथ available power monitor करता है छीक है मतलब adapter और बैट्री दोनों के साथ में जो voltage वो ru sun करता है दादक रेस्यों वोल्टेज एंड तो ऩो सब्रीक्राणies रिजन इन की एक ठावं मतलब यह प्रोग्रामे वल किन भी हो सकती है प्रोसेसर होट इंडिकेट फ्रों सीप्यू थ्रेड तर्यक्वा थ्रॉट लिए थ्रॉट लिए फ्रॉटलिंग तो लिए वन सीपू इस रॉटलिंग तर्बो मौर इन दपीक पावर दे मेंगें तर्ब तो ब्रो मेरको इतनी साथ ही नहीं है क्योंकि जो चार्जिंग आइसी के अंदर जो इंग्लिस होती है वह बहुत ही ज्यादा हाइफाई होती है एक दो चीज चार्जिंग आइसी में एक्ष्टा होने के कारण पेज क्या साइज भी थोड़ा बड़ा हो गया है लेकिन आपको जितना पढ़ना है उतना पढ़ें दिमाग पर जोड़ डालने की ज़र्द नहीं है यह मैंने सिर्फ नोलेज के लिए बताया है रिपेरिंग त करता है सिर्फ आइसी चेंज किया अपना लैप्टोप रिपेर हो गया तो उससे थोड़ा सा आगे बढ़ना है क्योंकि कुछ जो आपसे नहीं होता वह डाइग्राम आपकी मदद करेगा इंटनल लॉजिक आपकी मदद करेगा डाटा सीट आपकी मदद करेगा उसको रिप नहीं फिर मिलते हैं नेक्स्ट विडियो में तो किसके उपर विडियो बनाना है आपको किस चीज में प्रहसानी होती है आप मुझे कमेंट कर सकते हैं ठीक है कमेंट करने से पहले आप एक बार मेरे चैनल पर विजिट करें और चेक करें आपका जो कोसन है क्या मैंने उसके उपर पहले से वीडियो बना रखा है या नहीं बना रखा है अगर मैंने पहले से वीडियो बनाया हुआ है तो आप उसे जरूर देखें उसमें अगर आपको कुछ समझ में नहीं आये तो कमेंट करें अगर आपको मेरे चैनल पर वो वीडियो नहीं मिलती है जो आपको अडा नहीं फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में जब तक के लिए बाई बाई एड थैंक यू फोर वाचिंग